हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे एक डिजाइनर नेक डिजाइन, वो भी वी शेप में, बहुत ही आसान तरीके से। तो देखिए यहाँ पर मैंने अपने साइज के हिसाब से ब्लाउज की कटिंग कर ली है। पेस्टिंग पेपर के साथ बनाएंगे डिजाइन को। यहाँ पर देखिए मेन कपड़े की भी हम कटिंग कर लिए हैं और अस्तर का भी। तो देखिए अस्तर पे मैं आपको नाप समझा दे रही हूँ। तो शोल्डर यहाँ पर हम ले लिए हैं सात इंच। आप कम साइज का बना रहे हैं तो साढ़े छः इंच लीजिएगा, क्योंकि फुल शोल्डर लेना है इस डिज़ाइन में। आर्म होल की लंबाई यहाँ पे साढ़े छः इंच लिए हैं, आधा इंच शोल्डर डाउन करने के बाद। ब्लाउज़ का टोटल लंबाई सोलह इंच में लिए हैं, पंद्रह इंच में ब्लाउज़ रेडी होगा। सीने का चौथाई भाग दस इंच और दो इंच मार्जिन के साथ चौड़ाई हम बारह इंच में लिए हैं। तो आप अपने साइज के हिसाब से कटिंग कीजिएगा ब्लाउज़ का। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हम ऊपर से गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच दो पॉइंट ले ले रहे हैं, क्योंकि हैवी साइज है, और नीचे से भी चौड़ाई उसका उतना ही लेंगे और इस तरह से एक बॉक्स रेडी कर लेंगे। अगर आप कम साइज का बना रहे हैं तो फिर साढ़े तीन इंच ऊपर से गले का चौड़ाई लीजिएगा और नीचे भी साढ़े तीन इंच लीजिएगा। हम यहाँ पर चार इंच में दो पॉइंट कम ले रहे हैं चौड़ाई। इसमें बी शेप देने के लिए देखिए दोनों दोनों का जो कॉर्नर है उसको आपस में लाइन ड्रॉ करके मिला लेंगे। तो इस तरह से देखिए सीधी लाइन में अगर हम कटिंग कर देते हैं तो शेप अच्छा नहीं आता है v neck का। इसमें हल्का सा आपको साइड से शेप देना होता है आधा इंच के दूरी पर, और नीचे कॉर्नर जो है उसमें आप ला करके मिला दीजिए। अब हम इसी मार्किंग के ऊपर गले को कट कर लेंगे। गला कटिंग कर लिए और इसको साइड में रखेंगे और पेस्टिंग पेपर को लेंगे। देखिए डबल फोल्ड पेस्टिंग पेपर है और बंद भाग की तरफ बंद भाग को मिलाते हुए जो हमारा गला का कटिंग निकला है उसको अच्छे से बैठा लेंगे और एकदम उसके बराबर से आपको मार्किंग करनी है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है। साइड से एक इंच के दूरी पर इसमें हम मार्क करेंगे मार्जिन के लिए। गला को हम पेस्टिंग के ऊपर नहीं कट रहे हैं, कट कर रहे हैं, बस साइड से जो मार्जिन है उस, उस पर कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स दोनों साइड इस लाइन को हम डार्क कर लिए हैं और कपड़े के ऊपर रख कर के इसको पेस्ट कर लेंगे प्रेस से। साइड में आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े को कट कर लिए हैं और साइड से इसको हम फोल्ड करके फिनिशिंग दे देंगे इसमें। यहाँ पर देखिए दोनों साइड से फोल्डिंग की सिलाई हम लगा लिए हैं और इसमें देखिए सीधे साइड भी निशान निशान को थोड़ा सा डार्क कर लेंगे ताकि सिलाई हम इसी पे चलाएं। अब हम यहाँ पे देखिए बैक पार्ट का जो मेन कपड़ा होता है साड़ी का पीस उसको लिए हैं और उसके सीधे साइड हम अस्तर वाले पार्ट को मिलाते हुए अच्छे से सेट कर लेंगे। यहाँ पर आधा इंच हम मार्जिन लिए हैं नीचे की साइड दबाने के लिए, तो आप नीचे की साइड आधा इंच पकड़ के स्टिचिंग कर लें।
अस्तर को बाहर के साइड कर लेंगे और अस्तर के ऊपर एक कच्ची सिलाई लगाएंगे। अब हम देखिए अस्तर को उल्टे साइड फोल्ड कर लिए हैं और फोल्ड करके इसकी ऑल राउंड स्टिचिंग कर लेंगे, यानी अस्तर के पूरे किनारे को स्टिच करके मेन कपड़े से ज्वाइंट कर लेंगे। आप जब कभी भी अस्तर को मेन कपड़े से अटैच करें तो फिर अच्छे से उस पर हाथ से फिनिशिंग देते हुए सिलाई लगाएं, नहीं तो फिर कपड़े में सल या क्रीज आ जाता है तो फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है ब्लाउज की। अब हम देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट करके निकाल लेंगे। बस आपको अस्तर के बराबर से कपड़ा रखना है, एक्स्ट्रा पार्ट जो है उसको कट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इसको कट करके फिनिशिंग कर लिए हैं और अब हम देखिए पेस्टिंग वाले पार्ट को लिए हैं जिससे हमें नेक रेडी करना है। और देखिए नीचे के साइड हमारा ब्लाउज का सीधा साइड रहेगा, पेस्टिंग का और नीचे से ब्लाउज का दोनों का सीधा साइड मिलाते हुए आपको सेट कर लेना है, जिस तरह से गले का आप शेप दिए हैं। और उसी पर रख करके एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए आपको स्टिच कर लेना है। उल्टे साइड से इसको स्टिच कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए पूरे गले को हम स्टिच कर लिए हैं और अब देखिए इसके अंदर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम कट करके निकाल लेंगे। इस तरह से देखिए कट करके निकालने के बाद से छोटा-छोटा कट लगा देंगे और जहाँ कोना है वहाँ पे आपको फिनिशिंग के साथ कट लगाना है। और अब देखिए ब्लाउज को सीधा कर लिए हैं और सीधे साइड से हम पट्टी को बाहर के साइड नौखून से थोड़ा सा प्रेस करते जाएंगे और मार्जिन वाला कपड़ा भी आपका पट्टी के साइड ही होना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और पट्टी के ऊपर कच्ची सिलाई लगा लेने के बाद से जो हमारा पट्टी है अंदर की साइड फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो जाता है। यहाँ पर देखिए हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे। प्रेस लगा करके इसको अच्छे से सेट कर लिए। आप चाहें तो इसके ऊपर सिलाई भी लगा सकते हैं। यहाँ पर डिज़ाइन बनाने के लिए देखिए फ्रेंड्स साढ़े छः इंच इसकी चौड़ाई है और लंबाई यहाँ पर हम ग्यारह इंच में लिए। इसमें वो डिज़ाइन बनाएंगे, टाई वाला जो डिज़ाइन बना बनाते हैं हम लोग उसी को बनाएंगे। देखिए एक साइड से उठाएंगे और इसको अपने साइड फोल्ड कर लेंगे बिल्कुल सेंटर तक, और दूसरे साइड का जो पट्टी है उठा के इसके ऊपर रख लेंगे। आप देख सकते हैं, एक बार और मैं क्लियर कर दे रही हूँ। इस तरह से जो टाई वाला डिज़ाइन है बहुत ही फिनिशिंग के साथ बन के रेडी होता है। साइड से इसको स्टिच कर लेंगे और स्टिच करने के बाद से इसको जब हम पलट लेंगे तो बहुत ही अच्छा इसमें फिनिशिंग आता है।
एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर लिए हैं और अब हम देखिए इसको पलट रहे हैं, जो बीच में हमारा गैपिंग है उसी के साइड से। पलटने के बाद से इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे और प्रेस लगा करके उसको साइड में करेंगे। अब हम देखिए इसमें का जो फीता होता है नीचे का साइड का उसको रेडी करेंगे। तो चौड़ाई साढ़े चार इंच और लंबाई हम बारह इंच में लिए हैं। इसको डबल फोल्ड करेंगे और बंद भाग की तरफ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। ऊपर के साइड तिरछा हम करेंगे एक इंच तक। यहाँ पर देखिए इसको निकाल लेंगे और अब देखिए नीचे की साइड से स्टिच करते हम ऊपर की साइड तक जाएंगे। तो नीचे का तो फुल चौड़ाई रहेगा, लेकिन ऊपर की साइड आपको थोड़ा सा दबाते हुए स्टिच करना है। आधा इंच से एक्स्ट्रा ही आप कपड़ा दबा लें, यानी ऊपर का भाग हमारा पतला होगा और नीचे वाला जो भाग है इस तरह से चौड़ा करके सिलेंगे। अब हम देखिए इसको सीधा कर लेंगे तो चौड़ा फीता है तो इसको बहुत ही ईजिली हम पलट सकते हैं। देखिए आप किस तरह से मैं पलट ले रही हूँ। किसी भी नुकीले चीज़ से इसको पलट करके इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे और इसी तरह से दूसरा पट्टी भी हम रेडी कर लेंगे। दोनों को रेडी करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए फिनिशिंग के साथ इसके ऊपर प्रेस लगा लें और अब इसे हम आपस में ज्वाइंट कर लेंगे पहले इस तरह से तिरछे में। दोनों पट्टी की लंबाई चौड़ाई सेम होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए एक चाप पकड़ते हुए इसको स्टिच करेंगे और फिर इसको हम साइड से फोल्ड कर देंगे ताकि इसमें फिनिशिंग आ जाए। अंदर के साइड फोल्ड करके एक और बार सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर। देखिए सिलाई लगाने के बाद से अब हम जो डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ पे पीस रेडी किए हैं उसको डबल फोल्ड करेंगे और उसके बीचों बीच में एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर ले रही हूँ। और यहाँ पे देखिए सुई धागे की मदद से इसमें हम टाई वाला डिज़ाइन का लुक देंगे। बस आपको सुई से उसको स्टिच कर लेना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ। इसी तरह से बिल्कुल सीधे में सुई को निकालेंगे और थोड़ा सा खींचेंगे तो ऑटोमेटिक ही फ्लावर का लुक आ जाएगा इसमें। देखिए इसको थोड़ा सा खींच रहे हैं और दो तीन बार रिपीट करके इसको धागे से बांध लेंगे इस तरह से। अब उल्टे साइड करके इसको बांध करके आप धागे को कट कर लीजिए। कट करने के बाद से उसको कर देंगे साइड में और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल सेंटर में इसको रखेंगे और इसके ऊपर हम टाई वाला डिजाइन रख के सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद से देखिए सबसे पहले हम फीते को सेट कर रहे हैं। आप चाहें तो सुई से भी इसको टक कर सकते हैं और मशीन से भी कर सकते हैं, जिस तरह से आपको सुविधा लगे। अब इसके बीचों बीच में आपको इस डिजाइन वाले पार्ट को रखना है और उसको भी अच्छे से स्टिच कर लेना है।
यहाँ पर स्टिच करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए बॉर्डर के मैचिंग से हम बटन बटन बना करके रखें। आपको बटन बनाना नहीं आता है तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा वीडियो। बटन को बिल्कुल बीचों बीच में देखिए टक कर लिए हैं और अब यहाँ पर हम पोटली बनाने के लिए स्क्वायर में कपड़ा लिए हैं और छोटा छोटा कतरन रेडी कर रहे हैं। इस कतरन से बटन बनाएंगे हम। इस तरह से देखिए इसको लेंगे और हाथ से थोड़ा सा गोलाई देते हुए इस पीस के अंदर रख लेंगे। इसकी चौड़ाई ढाई इंच है, ढाई इंच लंबाई चौड़ाई दोनों है। और आप देख सकते हैं उंगली से दबाते हुए थोड़ा सा गोलाई का इसमें हम सेफ देंगे और धागे को लेंगे और इस तरह से दो तीन बार गोलाई देते हुए इसको बांध लेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं इसको रेडी कर रही हूँ। सेम आइडिया से आपको बाकी पूरे पोटली को बना लेना है। यहाँ पे potli button एक रेडी है। आप देख सकते हैं कि बहुत कम टाइम में बहुत आसान तरीके से पूरे बटन को हम रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ब्लाउज को लेंगे, ऊपर से एक से डेढ़ इंच आप छोड़ दीजिए क्योंकि आधा इंच हमारा शोल्डर में जाएगा और एक इंच के गैपिंग पर हमें बटन लगाना है। तो ऊपर से डेढ़ इंच छोड़ते हुए बटन को इसमें अटैच करेंगे। बीच की जो गैपिंग है आप एक इंच तक रखें। अगर आप ज़्यादा घना बटन लगाना पसंद करते हो तो फिर आप उसको थोड़ा नज़दीक भी लगा सकते हैं। यहाँ पे बस एक एक इंच की दूरी पर हम पूरे पोटली को अच्छे से सेट कर लेंगे। आप जब कभी भी पोटली सेट करें तो फिर सिंगल फुट से आप सेट करेंगे तो काफ़ी इजी रहेगा। मेरे पास अभी फुट नहीं है सिंगल वाला। एक साइड का हम रेडी कर लिए हैं और सेम प्रोसेस से दूसरे साइड भी पोटली को अटैच कर लेंगे। थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है मशीन से लगाने में, पर आप थोड़ा सा आसानी से लगाएंगे, थोड़ा टाइम दे करके लगाएंगे तो लग जाता है। अगर आपको मशीन से पोटली लगाने में दिक्कत होता है तो आप सबसे अच्छा आइडिया है कि आप सुई से भी इसको टक कर सकते हैं। फाइनल लुक आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा, बताने का तरीका पसंद आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें, क्योंकि इसी तरह का आसान वीडियो मैं डेली अपने चैनल पे अपलोड करती रहती हूँ। बाकी जो मेरा वीडियो आप उसे भी जा करके देखेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।